हेलो गैज, कैसे हैं? आप सब उम्मीद करते हैं कि आप सब सोस्त होंगे, आपटी पढ़ाई में बैस्त होंगे तो गैज, आज हम बात करने वाले हैं लाइकेन के बारे में हमारे इस लेक्चर में लाइकेन से सब कुछ फिनिस हो जाएगा कि वहले एक ही लेक्चर में आप देख लिजे, एक ही लेक्चर में सब कुछ है तो जी हाँ बिल्कुल, हमारे इस लेक्चर में लाइकेन का पूरा कोश्ट माडम होने वाला है अर्थात इसके स्ट्रक्चर सो लेकर के एकोनमिक इंपोर्टेंस तक अगर यह हमारे लेक्चर आपने देख लिया तो आपको दूसरी जगहों से पढ़ने की जरूरत नहीं होगी गाईज अगर इस लेक्चर को देखने के बाद, लिखने के बाद कहीं से भी कोश्टन लाइकेन का आजाए आप एक बार उसे हल करके देख लेना कि आप पूरा का पूरा कोशल इस टॉपिक से आपका फांस जाता है कि नहीं फांस जाता है यह लेक्चर देखने के बाद गाईज तो चलिए सुरू करते हैं आज के अपने इस लेक्चर को गाईज तो देखे सबसे पहले लाइकेन की अगर हम बात करें लाइकेन इससे कहते हैं भई इससे कहते हैं सैवाक कहते हैं सैवाक कहते हैं अब सैवाक क्यों कहते हैं आप जानते हैं क्योंकि यह सैवाल और कवक सैवाल और प्लस कवक दोनों के घटक से मिल करके बना होता है, जिस कर अरसी से क्या कहते हैं, सैवाग, ये तो बेसिक चीजे हैं, इतना आप जानते हैं, तो इस्टाट करते हैं, सबसे पहली बात तो ये, इस सैवाग में, अर्थात Lichen में, टोटल जीनेरा है, 400, लगभग कितने जीनेरा हैं, 400 लगभग जेने रहा हैं इसमें और इसकी species है लगभग 18,000 लगभग कितनी 18,000 इसकी species है बात करें सबसे पहले कि लाइकेन की अध्यन को क्या कहते हैं तो study of lichen is called lichenology यहीं लाइकेन की अध्यन को क्या कहते हैं लाइकेनोलाजी कहते हैं और लाइकेन की खोज किस ने किया था गईस लाइकेन की खोज किया था discovered by तुलसाने तुलसाने ने इसकी क्या किया था गईस इसकी किया था खोज तुलसाने ने इसकी खोज किया था यह आप देख लिजे highlighter में ने कर दिया और इसकी अध्यन को क्या क कि father of lycanology किसे कहते हैं तो कहा जाता है Eric Acherius को कहा जाता है father of lycanology, lycanology का जनक कहा जाता है Eric Acherius को, अगर ये lycanology की पिता है तो भारती lycanology की जनक कौन है, father of Indian lycanology, तो कहा जाता है D.D. अवस्थी को, किसको कहा जाता है guys, D.D. अवस्थी को भारती lycanology का जनक कहा जाता है, term, सबसे पहले किस ने दिया था तुथियो प्रास्टस ने दिया था लाइकेन सब्द बिल्कुर एक एक पॉइंट का निचोड कर रहे हैं गाइस देख लिजे बिल्कुर जैसे हमने वाइरस वैक्टिरिया फंजाई सब्द भीद है सबुनिस कीया उसी रिद यह चल रहा है और इससे क्या कहा जाता है लाइकेम को और क्या कहा जाता है आल्स록 कार्डश लो ग्रोविंग प्लांट सबसे धीमी गती से ब्रिध करने वाले ये पाओधे हैं, सबसे धीमी गती से ब्रिध करने वाले पाओधे हैं, slow growing plant, अथवा इससे क्या कहा जाता है, फार्मर आफ नेचर, प्रकीती का किसान भी कहा जाता है, प्रकित का किसान क्यों कहा जाता है इसे देखे यह क्या करता है बड़े-बड़े चट्टानों के उपर होता है तो इससे लाइकेनी के सिट का सराव होता है जिस कारण से यह बड़े-बड़े चट्टानों के छोटी चट्टानों में विग्डित करता है फिर वो छोटी चट् से मिल करके बना होता है कौन लाइकेन तो आब बात करते हैं इस लाइकेन के बारे में स्टोरी सुरू करते हैं आगे चलिए तो मोटा मोटा बिल्कुल पॉइंट रो गया to the exact पॉइंट बिल्कुल इसी तरीके से हम ले करके चलते हैं कोई टाइम वेस्टिंग नहीं अब तो यह पेरिनियल होते हैं यह बहु अर्सी होते हैं ऐसा नहीं है कि एक अर्सी है यह उगे छोटे-छोटे पौधे हैं नस्टोग है बहु अर्सी है और लाइकेन मैंने बताया कि यह एलगल कंपोनेंट और फंगल कंपोनेंट दोनों से मिल करके बना होता है इसका लाइके और इलगल कंपोनेंट को कहते हैं फाइको बयांड कहते हैं अग दोनों के बीच में सिंबियोटिक एसोसियेशन पाय जाता है गाई सह जीविता अर्थार दोनों आपस में एक दूसरे से बिल्कुल सिंबियोसिस प्रोसिस को ये सो करते हैं प्रदर्शित करते हैं ठीक एक दूसरे से इन दोनों का काम चलता है दोनों घटक में कोई प्रकाशनसलेशन करता है जैसे यह है फोटो संथेसिस करता है तो यह क्या करता है यह इसको जो है वाटर और मिनरल एब्जॉर्ब करके उसको प्रोगे करता है तो दोनों को आपस में काम चलता है अब यहां माइको बियांट जो है गर्जिसको देखी जर्ण जो माइको बियांट है कवक के घटक है यह क्या करता है यह यहां पर जो फाइकोबी आंट है यह क्या करता है यह फोटो सेंथेसिस की द्वारा कार्बो हाइडरेट का निर्माण करता है और इसमें अब थोड़ा सा बात करते हैं आगे की सदस में कोबी ऐस्टेश में इसकी बैसीडियो माऍबी के संदस से होते हैं कर इसकोबीन करते जो है घटक सामिल होते हैं तो यह इसको माईस्टीज के गाईस यह ध्यान रखिएगा और कुछ चार species हैं किसके बेस्टीडियो माईस्टीज के अब बात आती है अब अच्छा यह जो माई कवक हैं इसके जो घटक हैं किसमें भाग लेते हैं तो ऐसमें बात करें तो कार्बोहिड्र का निर्मार करता है इसमें किसके सदस होते हैं जो सैवाल होते हैं पिलोरोफाइस्य के लगभग कितने परसेंट 75 के देखने को मिलेगा और 80 ठीक है तो लगभग 80 परसेंट जो घटक होते हैं Pluro csak C.E.C के सदस्य होते हैं इसमें जो सैवाल होते हैं अथवा Mix of F apolog rage अथवा कां से? Blue-Green Elgui blue-green Elgui के लगभड कितने 20% सदस्य सामिल होते हैं blue-green Elgui में आप जानते हैं जैसे blue-green Elgui कौन है? Ena bina है, no stock है, cycle niimar ये क्या है blue green algae है गई ठीक है blue green algae है तो chlorophycic 80% blue green algae ठीक है इसके कितने 20% जो सदस्य होते हैं सामिल होते हैं अब आगे थोड़ा सा प्रोसेस करते हैं इसके में जैसे फंजाई की जो घटक है वो sexual production में भाग लेते हैं तो आगे इसकी process क्या है थोड़ा सा इसकी बात करते हैं अ question बिल्कुल very very most important 99% important है यह पाजाता है इस्टर्न हिमालया में यानि भारत में कहां इस्टर्न हिमालय में पूर्वी हिमालय में यहां सबसे ज्यादा जो लाइकेर होते हैं वो पाए जाते हैं तो इसको आप फड़ा जरूर ध्यान रखिएगा गई से आगे चलते हैं अगर फंजाई का जो घटक है मैंने बता है सेक्च्वालिक पोड़क्शन में भाग लेता है तो थोड़ा सा आगे इसी प्रोसेस को बढ़ाते हैं सेक्च्वालिक पोड़क्शन में अगर भाग ले रहा है तो इसमें सेक्च्वालिक पोड़क्शन में भाग ले रहा है तो आप male sex organ तो इससे क्या निकलेगा? male gamemeanई बनेगा? male gamemeanई और यहां से क्या? तो अब यह देखिए. male gamemeanई जो बनता है release होता है, उसे कहते है spermatium. क्या कहते है? यह question बन जाता है. Important है. male sex organ से. जो male gamemeanई बनता है. उसका क्या नाम है? तो spermatium. अब यह जो फिमेल सिक सारगन है इसे कार्कोगोनियम कहते हैं अब कार्कोगोनियम को जो इस्ट्रक्चर है गाईज इसको देखिए जो बेस पर होता है बेस पर उसे इसको गोनियम कहते है अब जो उपर होता है उसे कहते है ट्राइपोगाईन क्या कहते है यह सरचना ट्राइ दीजिए क्या बनता है अब इसके बाद बिल्कुल तू दा पॉइंट हम ले करके आए हैं गईस बिल्कुल हमने बताया कि इस लेक्चर को हमारे आपने देख लिया तो आपका लाइकें से एक भी प्रस्ण छूटे करहीं मैं दावे के साथ कर सकता हूं ठीक है अब यहां करता है और यह बिचारा किसकी तरह अन्यसरा करकर इसको भोजन देता रथात यह दास की तरह होता है तो इस तरीके से कुछ इसमें ऐसा देखने को कहते हैंücht इसमें मैंने बताया कि फंगल और ल्गल नो का मं Cons winners क Τु इस पर 직 Пом में पूछा गया है गई बार कोईशन बन चुका है किसमें होता है लाइकेन में अच्छा यह हिलोटिज्म को अब यहां से समझ यह क्रॉम्बी है कौन साइंटिस्ट है क्रॉम्बी इन्हों ने इस घटना को कहा मास्टर एंड स्लेव हाइपोथिसिस ठीक है मालिक और दास की हाइपोथिसिस को गईस की एक मालिक की तरह होता है और दूसरा किस की तरह होता है दास की तरह होता है और इसी तरीके से इसका एक नम और दिया गया कि मालिक दास की तरह तो है ही इसको हस्वाइंड एंड भी कहा जाता है guys husband and wife association यानि पत्ति पत्नी का जो है association कहा जाता है संबंध कहा जाता इसको तो ये बात आप ध्यान रखिए कि master and slave hypothesis किस ने दिया तो क्रॉंबी ने दिया और इसमें हिलोटीज्म की घटना किसमें पाई जाती है तो लाइकें में पाई जाती है ये बात ध्यान रखिएगा अब यहां एक अलग से है guys कुछ points कि जैसे seciscalis क्या है, acarticollis क्या है, tyrcalis क्या है, लegnicolis क्या है तो कुछ liken जो है उनकी उपस्तिती क अधार पर ये टर्म दिये गए, कुछ लाइकन लकडी पर पाए जाता है, उसे क्या कहेंगे, कुछ छिलकों पर पाए जाता है, यानि पेडों की छालों पर पाए जाता है, तो उसे क्या कहते हैं, कुछ चटानों पर पाए जाता है, तो उसे क्या कहते हैं, तो ये टर्मिनोलाजी है, ज आटिकावलस बेर आफ ट्री यानि ट्री की कहां चालों पर यानि पेड़ों की चालों पर वहां पर जैसे इसका एक्जामपल परमेलिया और यूसनिया टैरीकावलस किसे कहते हैं जब ग्रो आन अर्थकरस्ट अथवा स्वायल जब लाइकेन कहां या तो कह दीजे मर्दा में या कह दीजे आर्थकरस्ट पर उग जाए तब उसे कहते हैं टैरीकावलस इसका एक्जामपल है क्लाइडोनिया क्या है इसका एक्जामपल क्लाइडोनिया गाईस लिगनिकावलस किसे कहते हैं आन ओड जब कहां ये उग जाता है लकडी पर उग जाता है तब उसे कहते हैं लिगनिकॉलस इसका example है साइफेलियम क्या है साइफेलियम इसका example है तो यह बहुत ही important points है गाईज आगे चलते हैं आगे इसकी खास बात क्या है उसको भी देख लेते हैं देखिए अगली खास बात यहाँ पर गाईज अगर इसके थैलस से हम बात करें तो इसके थैलस को किसी में जो है साइंटिस्ट ने एक संबंद और कह दिया इसी में जो इलगल और फंगल कमपोनेंट के कारड़ ये बना होता है दोनों से, दोनों के सासंबंद से बना होता है तो इसे टर्म दे दिया consortium, अगर आज़े परिछा में consortium का relation किसे है तो like in के थै crustose, दूसरा folios, तीसरा fructicose, fructicose ठीक है crustose, folios, fructicose ये तीन प्रकार का इसका थैलस होता है बाकि इसकी जो fructing body की बात करें अगर हम इसको कार्ड क्या कहलाती है इसकी fructing body, fructing body इसमें दो प्रकार की होती है एक epothecium, दूसरा perithisium ये एक प्रस्न बन चुका है इसे आप ध्यान रखिएगा कि लाइकें की जो fructing body होती है, epothecium होती है, epothecium का मतलब किसकी तरह, pret like है, perithisium मतलब किसकी तरह, flask like है, अभी इसकी चर्चा हम आगे करेंगी गाईज, आगे भी कर रहे हैं, पहले थोड़ी सी इसकी चर्चा हम लाइकें की, देखिए सामान जो बाते फिनिस कर लिया, आप classification की बात करेंगे, लाइकें के वर्गी करण की अब हम बात करने वाले हैं गाई, तो देख लिजी लाइकें का जो वर्गी करण है, classification इसका जैहल बुरुकनर, जैहल बुरुकनर ने 1907 में सबसे पहले इसका जब classification किया, तो किसका अधार लिया, फंगल component की अधार पर, पहले लाइकें का वर्गी करणsp myślę में भाटा, हर एक एसको लाइकें होते हैं, दूसरा behisidio Conven pose होते हैं, तो उसे behisidio mechanic की अधार पर जैहल बुरुकर ने इसका वर्गी करण किया, तो इसको लाइकें का मतलद, इसमें जब कवक के इसको माइस्टीज के सदस से होते हैं तब उसे क्या कहते हैं एसको लाइकेन कहते हैं जब बेसीडियो माइस्टीज के सदसे होते हैं तब उसे बेसीडियो लाइकेन कहते हैं अब इसका एकजामपल क्या है जैसे कोरिला है और डिक्टियो नीमा है इसमें और भी है जैसे एसको माइस्टीज के सदस है त यम्ह하게णोड कैसी, फिलार ये इंपौर्डेंस ज्याता है एसकोलाइकएन, इसकोलाइकेन की fruity body के अधार पर पुना इसको दो भागों में बाड़ दिया गया, इसे अधार बेस defu invention body के अधार पर इसका?」 fruивyszटव भागों में बाड़ दिया, एक तो जिम्नोकार्पिय और पाइरिनोकार्पिय ठीक है जिम्नोकार्पिय और पाइरिनोकार्पिय दो भागों बाटा जिम्नोकार्पिय आल्सो काल्ड डिस्कोलाइकेन इसे क्या कहते हैं डिस्कोलाइकेन भी का जाता है और इसे क्या कहते हैं पाइरिनोलाइकेन भी कहते है अब Jimnokarpia, अथवा Discolichen, इसकी जो fruiting body है गाई, इसकी जो fruiting body है यो apothecium प्रकार की होती है, अर्थाथ किस की तरह? प्लेट की तरह होती है, इसका example है Jimnokarpia में, जिसमें apothecium जो है अर्थाथ plate-like होती है, इसकी fruiting body, इसका क्या है? परमेलिया, कौन सी है? परमेलिया इसका example और यहाँ पर जो पाईरिनो कारपिय ही है, मैंने बताए इसके पाईरिनो लाइकन भी कहते हैं, इसकी जो fruiting body है, इसकी fruiting body पेरिथीसियम कहलाती है, कैसी होती है? फ्लास्क लाइक होती है, इसका example पाईरिनो कारपियम जैसे डर्मेटो कारपान, अब यहाँ स्टोन मस्र भी कहते हैं, अब यहाँ से question उठा सकता है, तो इससे आप ध्यान रखेगा, हलागे अब चलते हैं, इसके external morphology पर, किस पर बात करते हैं, इसके बाई सनचना की बात करते हैं, कि लाइकन देखने में कैसा लगता है, इसकी जो सनचना होती है, अर्धाद यह थैलॉइड होती यह थैलॉइड का मतलब एक थैलस किसे कहते हैं, जब जड तना पत्ती में विभेदित नहों, प्लांट तब उसे क्या कहते हैं, थैलस कहते हैं, तो इसकी जो बाड़ी होती है, वो थैलॉइड कहलाती है, अर्थात इसमें भी root, stem, leaf में आप इसको भी भाजित नहीं कर सकते ठीक है, तो अब देख लिजे, इसमें जो है, इसकी structure को तीन group में बाड़ दिया, तीन समूहों में बाड़ दिया, अब तीन समूह कौन है, fructose lichen है, folios lichen है, और fruticose lichen है, अभी मैंने बताया था, अभी इसका जिक्र मैंने बोला था, ना करेंगे तो यहीं है, बहुत ही important है, ठीक है, बहुत ही important है, crustose, folios, fruticose, तो जो crustose lichen है, crust मतलब आप जानते हैं कि चटा, वहां से बिल्कुल ऐसे उख जाते हैं, उसमें, कि इसको आप अलग नहीं कर सकते, अगर अलग करेंगे, separate नहीं कर सकते, यह नुच उच जाएगा, समझ रहे हैं, थैलस कि इसका flight हो होता है, और कठोर होता है, ठीक layer बनाती है, कैनाट separate और इसे प्रथक नहीं किया जा सकता है, चटानों पर अगर यह हो गये हैं, तो guys, flat होती है, rigid होती है, इसे separate अलग नहीं किया जा सकता है, इसके अधार से, इसमें विसे सरचना होती है, aerially, यह ध्यान रखिएगा, aerially, ठ करस्टोज लाइटन का example देख लीजिए ग्रैफिक्स हो गया, जैसे ग्रैफिक्स, लीके नौरा और यहां पर राईजो करपान के इसे और विसे और पती!!! light-dried leaf य blas, सूखी पत्ती की तरह होते हैं और इसकी नीचली सता से Ryzen सनचना निकलती है क्या निकलती है Ryzen ये important है कि Ryzen अगर पूछ लेगा किसमें पाई जाती है तो folioz lichen पाई जाती है Ryzen structure और folioz lichen like dried leaf यानि सूखी पत्ती क्तरह होते हैं इसे अगर अलग करेंगे तो पूरा अलग हो जाती है' इसकाARD परमेलिया है, फाइसिया है, पैल्टीगेरा है और सिट्रेरिया है और जंतोरिया, ठीक है, सिट्रेरिया और जंतोरिया ये इसका stokedol हो गया Folios lycan ये hier ये स्तुरब लाइक जाडी नुँमा है। लटकते हुए पाजाते हैं जाड़ी नुमा यह लटकते हुए पाजाते हैं तो यह हो गए स्टरबलाई जाड़ी नुमा इसका एक्जामपल है गाईस जैसे कलाइडोनिया यूसनिया और एलेक्टोरिया रामालिना यह सब ही गाईस कलाइडोनिया यूसनिया एलेक्टोरिया को जिसके एक्जामपल हो गए को इसकी क्या विशेशता है मैंने बात किया अब इंटर्नल स्ट्रक्चर की हम बात करते हैं इसके इंटर्नल स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो देख लिए जाए इसका complex होता है जटिल होता है और मुख रूप से जो internal structure हम बात करने चल रहे हैं folios liken की बात करने चल रहे है folios liken की इसके जो complex होता है अगर internal structure देखेंगे तो इसमें चार भाग दिखाई देते हैं चार भाग एक तो upper cortex दूसरा lower cortex upper cortex और lower cortex बीच में अपर कार्टेक्स के ठीक नीचे algal layer होती है फिर algal layer के नीचे medulla होता है तो यह भी पूछा है गाईस की internal structure देखने पर उसमें कौन-कौन सी layer देखने को मिलती है ध्यान रखिएगा upper cortex और lower cortex और medulla और algal layer यह चीज़े हैं इसमें upper cortex, algal layer, medulla और lower cortex यह ध्यान रखिएगा upper cortex fondoid fungal filament यह किसका बना होता है? fungal filament का बना होता है. algal layer इसे gonadial layer भी कहते हैं और algal reproductive layer भी कहते हैं इसे क्या कहते हैं? algal reproductive layer इसमें algae वाले भाग होते हैं गईसे और इसका डिवाइडेशन फिर से किया गया है इसका डिवाइडेशन कैसे? homeo isomerus और heteromerus. homeo merus और heteromerus यह दो भाग हैं. homeo isomerus का मतलब algae plus fungi दोनों के component बराबर होते हैं गईसे बराबर होते हैं तब उसे कहते हैं homeo isomerus. इसका example है कोलेमा और लिप्टोगोनियम लिप्टोजियम और कोलेमा और heteromerus में आप जानते हैं विसम हो गया इसमें उल्जे रहते हैं एक दूसरे में कहीं ज्यादा तो कहीं कम यह most common प्रकार का है गईस इसका example जैसे परमेलिया और जन्तोरिया मेडिूला की निशेष्टा यहां इंटरसेललर स्पेस देखनी को मिलता है इंटरसेललर स्पेस प्रेजेंट होता है लोवर कार्टेक्स की बात है मेड़ भाई फंगल कंपोनेंट देखिए यह भी फंगल कंपोनेंट का यह भी इसका और फिर आगे बढ़ते हैं उमीद करते हैं कि आपकी समझ में आगया होगा गईस थोड़ा सा माड़ा और न्यूट्रेशन की बात करें देखिए अभी तक कोस्चन बना नहीं है तो हो सकता है न्यूट्रीशन से बात कर ले माड़ा न्यूट्रीशन इसका बायो ट्र स्टो में कि इनलागस होती है। सिप्रियेट्री रिस्पाइरेशन में भाग लेगा इसी कारण ते से क्या कहते हैं । प्लांट और लोवर कार्टेक्स यहां यह कहां होता है यह साइफिली कहां होता है लोवर कार्टेक्स में होता है यह आप ध्यान रखेगा हो सकता है कि यहां से पुछ ले अब रिक्प्रोडक्शन की बात करते हैं किसकी बात करते हैं गई रिक्प्रोडक्शन की बात करते हैं अगर like and make production की बात करें तो यहाँ पर एक तो हो गया asexual और दूसरा हो गया sexual आलाएंगी का और लेंगी हलाकि यहाँ पर थोड़ा सा exception है कई जगहों से गईज यह जो मैं आपको बता रहा हूँ बहुत जगहों से connect किया किया कि इसको एक एक matter का पूरा देख करके फिर इसको कर्त्रित किया गया है आप सबके लिए तो देख लिए जहाँ exception है मैं से बताए भी दे रहा हूँ ऐसा exception आपको डिख जाएगा तो asexual किसके द्वारा होता है यह question सीदेशी देबना है तो वहाँ पर दिया था सभी जैसे यहाँ सुरीडियम भी दिया था सिफैलोडियम दि आगे देखिए sexual reproduction की भी मैं बात कर रहा हूँ पहले asexual की तो बात कर ले asexual जैसे fragmentation by this बहुत component भी कंपल सरी देखिए fragmentation के लिए अगर हो रहा है तो इसमें algal component फंगल component दोनों का होना जरूरी है अनिवार है यहाँ पर गाइस दोनों का होना अनिवार है asexual में अब जैस सिफैलोडियम वाट लाइक structure जैसे मस्सा नहीं होते निकल जाते हैं ऐसे यह मस्सा की तरह निकल जाती है सनचना है इसे कहते हैं सिफैलोडियम किसमें मदद करता है help in retaining moisture यह निए आधरता को क्या करता है धारण करने में मदद करता है सिफैलोडियम यह हो सकता है कि इसका function पूची लिया जाएगा इस तरहाएगा कि सो रिटियम सहां एकर बात करें आइस και सीफैलोडियम और आईस्यivan के सदस्द से होते हैं. अब इसमें एक male होगा, six organ और एक female, तो male six organ flask-like होता है, flask-save होता है, जिसे spermogonium कहते हैं और female कार्पोगोनिय कहलाती है, यहीं spermogonium और कार्पोगोनियम, अभी मैंने बात किया. अब स्पर्मोगोनियम से स्पर्मैट्रिट्स निकलता है जो मेलगए मीड होता है कार्पोगोनियम से अब इसमें होता क्या है कि भी एक सनचना होती है SI क्या होती है SI SI में 8 स्पोर बनते हैं यह question बन चुका है गयजी यह question बन चुका है यह थोड़ा सनचना देखिए सनचना की तरफ यहां हाइमेनियम से question पूछा है अगर fertile layer है तो कौन सी है हाइमेनियम सब हाइमेनियम आप जानते हैं इसमें होती है और इसमें हाइपोथीसियम होती है सनचना यह पूरी सनचना पैरा फाइसिस के दोरा यह पूरा घीरा होता है यह पूरा घीरा होता है SI जो है पैरा फाइसिस के दोरा क्या होता है यह घीरा होता है बाकि एसको कार्प कहते है यह पूरा पूरे जो सरचना है इसको कार्प कहलाती है इसमें और यह सरचना मैंने बताई ही दिया हाइपोथिसियम यहाँ कुशन जो पूछा था वो SI में कितने आठिस को स्पोर होते हैं और इसकी जो फर्टाइल स्ट्रक्चर होती ही वो क्या होती है तो हाइमेनियम होती है ही लगती है इन्ही लाइकेनों के कारण ही लगती है इस यूसनिया को old man beard कहते हैं बृद्ध की दाड़ी कहते हैं इसको क्या कहते हैं बृद्ध की दाड़ी क्यों कि ये फटा-फट के अंदाज में इसका आर्थिक महत भी देख लिया जाए, economic important, देखे, age of food, फहला point, इसका food and fooder, यानि भोजन और चारा के रूप में, भोजन और चारा के रूप में, जैसे एक्जांपर जैसे लिके नोरा और परमेलिया, अर्था इससे परमेलिया को सिला कुस्प कहते हैं, दच्छिर भारत में इसका यूज होता है, ठीक है, food के रूप में दच्छिर भारत में इसका यूज होता है, तो यह ध्यान रखेगा, यहाँ पर दूसरा जो है, इससे आइसलेंड मॉस भी कहते हैं, क्या कहते हैं? आइसलेंड मॉस भी कहते हैं, सिट्रेरिया आइसलेंड को very very most important, atival in Iceland, कहा? आइसलेंड में यह खाने योग है, और यहाँ पर, लैर लािकेनीन, लािकेनीन में क्या होता है, लाइकेनिन अर्थात इसमें यह कार्वो हाइडरेट प्रजेंट होता है लाइकेनिन में क्या प्रजेंट होता है कार्वो हाइडरेट और इसमें क्या अप्सेंट होता है जैसे स्टार्च सेललोज अप्सेंट होता है लाइकेनिन में यह कोशन हो सकता है बना दे गईस इस बा को यहां कलाइडोनिया रहेंगी फेरिना को रेंडर मॉस कहते हैं फुडर फार रेंडर मस्क आक्स यानि मस्क आक्स और रेंडर के लिए यहां किसके लिए चारे के रूप में यूज होती है कलाइडोनिया रहेंगी फेरिना जिसे रेंडर मॉस कहते हैं इवर्निया को ध्यान डाइड की रूप में देखी ज़रा ऐज डाइज यसे लिटमस पूछा है बहुत बार पूछा है वैसे वंडेक जा मैं भी इसका कोशन बनता है लिटमस किस्से प्राप्त होता है तो लाइकेन से और रोसेला मौंटेगनी रोसिला मॉन्टेगनाई से लिटमस प्राप्त होता है गाईस और आर्ची सिल आर्ची सिल ब्लू डाई यह निली डाई है और ची सिल किसे प्राप्त होता है सिट्रेरिया और रोसिला और लिके नोरा तीन है सिट्रेरिया रोसिला लिके नोरा यह कोशन बन चुका है दो बार यह question TGT PGT में बना है और चिसल जो blue dye है किसे प्रापत होता है से ट्रेरिया रोसेला लिके नोरा कोई भी यह दे दे एक भी तो आप टिक कर देना तीनों दे देगा तो और better है कोई confusion भी नहीं होगा अब हो गया food और food के रूप में, diet के रूप में, medicine के रूप में, using medicine due to lycanine, lycanine के कारण इसका use medicine में होता है अब यहाँ देख लिजे, जैसे किसमे, peltigera canina है, used against hydrophobia, hydrophobia में इसका use होता है hydrophobia के against, peltigera canina का use होता है, इस peltigera canina को कहते है dog lichen, यह अभी question माना है नहीं dog lichen किसे कहते हैं, peltigera canina को dog lichen कहते हैं, यह जितने मैं नाम बता रहा होगाई, इसको एक जगह आप collect करें लिख लेना genthoria, genthoria इसका use होता है किसमें, jondis में, laboria pulmoneria किस lung infection में इसका use होता है और citraria किसमें, lexative के रूप में होता है, अर्थात कब जहर के रूप में होता है ना, जैसे कहें कब जब जब बन गया, तो citraria का use होता है वहाँ पर गईस, ठीक है, कब जहर के रूप में, तो peltigera canina, genthoria, laboria pulmoneria, citraria, तो इनको आप ध्यान रखिएगा किसमें medicine में है, ठीक है, medicine में, अब थोड़ा सा soil formation में इसका use देखिए, helping soil formation, मैंने बता है, weathering की क्रिया होती, pedagogenesis की क्रिया होती, इसके कारण जो है, soil बन जाती, बड़े-बड़े चट्टान जो है, मर्दा के रूप में convert हो जाते हैं, अब यहाँ, अगला जो use है, इसका, देख perfumes, Ivernia and Ramalina, Ivernia and Ramalina का use is perfume and perfume बनानी में होता है, और इसके अलावा सवब, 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 बत्ती, अगरबती बनाने में और हरवं साम pelvis में, इसका use रूज होता है, इवर्निया, Ramalina, ठीक है, सवब, खुब, अगरबती, और हरवं-साम Giulio में इसका use होता है, इवर्निया, Ram in zero seer कहा जाता है क्योंकि बिल्कुल krustose lichen ही ecological importance से बहुत जदा भूमी का निभाता है अगला देखिए krustose lichen अब यहाँ कैसे भूमी का निभाता है Pioneer मैंने बताया क्या है Pioneer in zero seer तो पहले krustose lichen होता है तो फोलियोज lichen फिर फोलियोज lichen से moss stage में आ जाता है मौस स्टेज से थुड़ा डेबलफ होता है, हार भी स्टेज में आ जाता है, छोटे-छोटे जाड़िया, फिर उसके बाद स्टेज में आ जाता है, जाड़ी बना लेता है, देरे-देरे बड़ा हो रहा है, फिर उसके बाद ट्री बन जाता है, फेर वहाँ पर उगने सुरू हो जाते हैं अर्थात climate पुरा चेंज हो जाता है तो क्रेश्टोज लाइकन ही सुरुवाद करता है यह pioneer होता है पाउनियर ही जीरो से पॉलियोस पॉलियोस समास से स्टेज इस तरीके से चेंज होता है अगला इसका importance क्या है उसकी भी बात करते हैं गईस अगला importance देख लिजिए जैसे पालूशन indicator में सबसे ज़्यादा पूछा गया है गई सबसे ज़्यादा अभी तक कोच्चन बने वाला है pollution indicator के रूमे, indicator आफ ये so to pollution, अर्थात इसका जो है ये sulfur dioxide, प्रदूसन के सूचक कहलाते हैं, यानि जो lichen है, वो sulfur dioxide के क्या कहलाते हैं, सूचक कहलाते हैं और इसे air pollution कह दिजिए, air pollution air pollution, indicator आफ air pollution, जहां वाइब प्रदूसित होती है, अगर वहाँ lichen है, वहाँ के वहाँ प्रदूसित हो गई, तो lichen मुर्जा जाते हैं जिस कारण से पता चल जाता है, अगर lichen मुर्जा जा रहा है, तो पता चल जाएगा कि यहाँ air है, वो क्या हो चुकी है, polluted हो चुकी है, यह और वहाँ पर हो खुरूप से sulfur dioxide का प्रदूसरा है तो यह very very most important बहुत ज़्यादा बार यह पूछा गया है, ठीक है अब अगला जो है poisonous lichen है, कुछ poisonous lichen है, जैसे citraria है juniperna, citraria juniperna और litheria vulpina ठीक है, वुलपिना litheria, vulpina, citraria junipera, इसे देखे है, litheria, vulpina अध्यान रखियेगा, litheria, ulpina को बुलपिमास कहते हैं, मैंने 4-5 नाम बता दिया, कामन उसको अध्यान रखियेगा गया, यूज निप्वाजन बिस्ट के रूप में, ठीक है बिसहला होता है, इन breathing industry, जैसे citraria और lichenora citraria, lichenora का यूज alkohalic fermentation में होता है alkohalic fermentation में होता है और lichen क्या स्रावित करता है, lichen secrets, oxalic acid and carbonic acid, oxalic acid और carbonic acid भी स्रावित करता है, तो मीद करते हैं guys, lichen का यह जो lecture है, आप लोग बखुबी समझ गए होंगे अगर यह है, आपने बिल्कुल notes बना लिया, तो आपको बहुत ही मजाएगा, इस से अलग से question नहीं आगए guys ठीक है, क्योंकि इस lecture को बनाने के लिए बहुत मेहनत की गई है तो चलिए, यह lecture आप सब को कैसा लगा guys comment box में, दमदार comment साथ जरूर बताईएगा, okay, thank you, jahin